हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। तो बच्चों जो हमारी ट्वेल्थ वाली सीरीज चल रही है उसके अंदर जो हम टॉपिक कवर कर रहे हैं, अपना चैप्टर कवर कर रहे हैं बेटा प्रिंसिपल एंड प्रोसेसेस biotechnology का, उसके बेटा आज हम देखो इस चैप्टर के अंदर ना चीजें बहुत हौच-पौच करके दी गई हैं बेटा, तो ज्यादातर चीजें मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन अब क्योंकि मैं Recombinant DNA का फॉर्मेशन आपको बता चुका हूँ, फिर भी अब आप एनसीईआरटी की इसके बाद में लास्ट लेक्चर के अंदर जो बेटा हमने कवर किया था कैसे हम कॉम्पिटेंट होस्ट फॉर्म कर सकते हैं, उसके अंदर हम ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं, जेनेटिक मटेरियल को कैसे हम उसके अंदर भेज सकते हैं। इसके आगे आपको प्रोसेस ऑफ Recombinant DNA Technology की हेडिंग मिलेगी। इसके अंदर आपको क्या-क्या सीखना होगा बेटा, सबसे पहले तो उन स्टेप्स के बारे में बताया गया जो हमने एकदम शुरू में बताया था। कौन-कौन से स्टेप्स इनके अंदर बेटा आपको ये बताया गया है, डिजायरेबल डीएनए को पहचानना, आप जानते हो एकदम शुरू वाले लेक्चर्स के अंदर जब आप बेटा प्लेलिस्ट को फॉलो करना शुरू करेंगे आपको पता लगेगा ये सारी चीजें मैं पहले कवर कर चुका हूं। यहाँ पे आपको बताया गया है कि जो डिजायरेबल डीएनए पहले उसका आइडेंटिफिकेशन करना, आइडेंटिफिकेशन के बाद में बेटा आपको रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की मदद से उसको कट करना होगा, कट कर लिए। इसके बाद में ट्रांसफर करना होगा वेक्टर के पास में, वेक्टर के अंदर करना होगा ligate with the help of DNA ligase enzyme, ठीक है, लाइगेशन हो गया। इसके बाद में ट्रांसफॉर्मेशन करना होगा बेटा, इस वेक्टर को आपको भेजना होगा कहां पे, होस्ट के अंदर, ठीक है। होस्ट के अंदर भेजने के बाद में बेटा होगा बाइनरी फ्यूजन और क्लोनिंग होगा, ठीक है। ये पूरा प्रोसेस चलाना है हमें, तो यही पूरे स्टेप्स के बारे में यहाँ पे जानकारी दी गई है। लेकिन बेटा इसके अंदर जो कुछ सब टॉपिक हैं जो हमने नहीं बताया है वो ये है बेटा कि किसी सेल को कैसे हम डीएनए से आइसोलेट करें। आइडेंटिफाई हमने किया बेटा इस सेल से इस पर्टिकुलर डीएनए को निकालना है, लेकिन आपको डीएनए को पहले निकालना तो होगा सेल से बाहर, कैसे निकालना होगा? तो बेटा हमारी इसके अंदर सब हेडिंग जो हमें पढ़नी है बेटा वो ये है कि isolation of DNA from the cell, है ना। तो देखो जरा, isolation of DNA from the cell, हमें क्या पढ़ना है बेटा, isolation of DNA from cell. हमें डीएनए को आइसोलेट करना है, सेल से बाहर करना है। अब जो सेल की मैं बात कर रहा हूं बेटा, सेल कोई प्लांट हो सकती है, कोई एनिमल की सेल हो सकती है, कोई बैक्टीरिया की सेल हो सकती है, ठीक है, अलग-अलग तरीके की सेल हो सकती है, फंजाई की सेल हो सकती है। तो हम ये देखते हैं बेटा कि कौन-कौन से ऐसे एंजाइम हमें लगाने हैं अलग-अलग सेल को डाइजेस्ट करने के लिए और उनसे हम कैसे डीएनए को बाहर निकालने वाले हैं। सपोज करते हैं बेटा हम प्लांट सेल ले लेते हैं, कौन सी प्लांट सेल से अगर हमें बाहर निकालना है तो बेटा कुछ कॉमन चीजें करनी पड़ेंगी। जैसे प्लांट सेल है बेटा, तो प्लांट सेल में आप जानते हो सबसे आउटर लेयर प्लांट सेल की किससे बनी होती है बेटा, सेल वॉल की बनी होती है, और cell wall is made up of cellulose, है ना, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन्स और ये सब कुछ चीजें बेटा इसके अंदर पाई जाती हैं। तो हमें बेटा मेनली इसके अंदर अगर प्लांट सेल है तो हम अलग से, जैसे अगर एनिमल सेल होती तो बेटा वहां पे हम इन चीजों का इस्तेमाल ना करते, लेकिन अगर हमें प्लांट सेल को डाइजेस्ट करना है बेटा तो आप जानते हो यहाँ पे हमें सेलुलेज एंजाइम, एंजाइम का इस्तेमाल करना पड़ेगा, सेलुलेज।
सेलुलेज किसको डाइजेस्ट करेगा? सेल, सेलोज को डाइजेस्ट करने का काम करेगा। अगर हम बात करें बेटा, है ना, इसके अलावा पेक्टिनेज का इस्तेमाल करना पड़ेगा पेक्टिन वगैरह को डाइजेस्ट करने के लिए। इसके अलावा प्रोटीएज बेटा, क्योंकि प्रोटीन अगर हमने ये सेलवाल को डाइजेस्ट कर दिया बेटा पेक्टिनेज सेलुलेज की मदद से, तो इसके अंदर और क्या पाया जा सकता है? सेल मेम्ब्रेन तो सबके अंदर होगी, यहाँ पे भी होगी बेटा। तो सेल मेम्ब्रेन को डाइजेस्ट करने के लिए आपको प्रोटीजेस का इस्तेमाल करना होगा, लाइपेजेस का इस्तेमाल करना होगा। प्रोटीजेस क्या करेंगे बेटा? ये प्रोटीन को डाइजेस्ट करेंगे, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने का काम करेंगे। पेक्टिनेजेस पेक्टिन को डाइजेस्ट करने का काम करेंगे, है ना। सेलुलेजेस सेलुलोज को डाइजेस्ट करने का काम करेंगे और लाइपेजेस लिपिड को डाइजेस्ट करने का काम करेंगे, ठीक है। ये करना होगा आपको। अगर आपने बेटा एनिमल सेल ली है, किसकी सेल ली है? एनिमल सेल ली है, मान लो सपोज करो बेटा एनिमल सेल ली है, एनिमल सेल ली है, तो एनिमल सेल के अंदर बेटा आप जानते हो कि एनिमल सेल के अंदर आपको सेल वॉल को डाइजेस्ट करना नहीं, क्योंकि सेल वॉल है ही नहीं, तो डायरेक्ट आपको क्या डालना होगा? प्रोटीएजेस और लाइपेजेस का इस्तेमाल बेटा आपको एनिमल सेल के अंदर करना होगा। प्रोटीन और लिपिड को डाल करके <laughs> लाइपेजेस को, प्रोटीएजेस और लाइपेजेस को डाल, डाल करके बेटा हम डायरेक्ट जो सेल मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, उसको डाइजेस्ट करने वाले हैं, क्योंकि सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर मेनली जो होता है कंटेंट वो प्रोटीन और लिपिड का होता है। इन दोनों को लगा के हम डाइजेस्ट कर सकते हैं। सपोज करो आपने कोई फंजाई की सेल ले ली, किसकी सेल? इधर देख लो बेटा, मान लो फंजाई की सेल ले ली आपने, फंजाई की सेल ले ली। फंजाई की सेल बेटा, फंजाई की जो सेल वॉल होती है वो काइटिन की बनी होती है, काइटिन पॉलीसेकेराइड वगैरह की बनी होती है, म्यूसिलेज वगैरह कई बार लिख दिया जाता है। तो फंजाई के अंदर बेटा अगर आपको सेल वॉल को डाइजेस्ट करना है तो लगाना होगा काइटिनेज। क्या लगाना होगा? काइटिनेज। देखो जरा ध्यान से, आपको काइटिनेज का इस्तेमाल करना होगा। काइटिन, काइटिनेज किस चीज को डाइजेस्ट करेगा बेटा? काइटिन को डाइजेस्ट करेगा, काइटिन को डाइजेस्ट करेगा। काइटिनेज लगा दिया आपने। इसके साथ में आपको प्रोटीएज लाइपेजेस तो लगा नहीं है क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो हर जगह होगी, तो प्रोटीएजेस एंड लाइपेजेस, लाइपेजेस है ना, proteases and lipases are common for fungi, chitinases for chitin, ठीक है, ये हो गया बेटा। अब देखें इसके बाद में, इसके बाद में देखें आपने प्लांट सेल देख लिया, एनिमल सेल, सेल देख लिया, फंजाई का देख लिया। बैक्टीरिया की अगर हम बात करें, बैक्टीरिया को अगर डाइजेस्ट, बैक्टीरिया की सेल को डाइजेस्ट करना है, बैक्टीरिया के लिए, बैक्टीरिया में अगर बेटा डाइजेशन करना है, बैक्टीरिया की सेल को डाइजेस्ट करना है, तो आपको लाइसोजाइम लेना होगा, लाइसोजाइम के अलावा बेटा ये दोनों कंटेंट तो यहाँ पे भी कॉमन होंगे, है ना, प्रोटीजेज एंड लाइपेजेस यहाँ पे भी लगाने होंगे क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और प्लाज्मा मेम्ब्रेन का नेचर हर एक सेल में एक ही जैसा होता है बेटा, ये मेनली प्रोटीन और लिपिड के बने हुए होते हैं। समझ रहे हो मेरी बात? तो ये चीजें डाल दी आपने। इसके बाद में आप पहुंच गए साइटोप्लाज्म के अंदर। साइटोप्लाज्म के अंदर बेटा जब आप पहुंचोगे तो आपको ये पता होना चाहिए कभी भी सेल के साइटोप्लाज्म को अगर डाइजेस्ट करना होगा तो बेटा इसके अंदर बहुत सारे कंटेंट हो सकते हैं। उस, उस कंटेंट को डाइजेस्ट करने वाला बेटा आपको एंजाइम लगाना होगा। जैसे अगर आरएनए को डाइजेस्ट करना है आरएनए लगा दो आप, है ना, क्योंकि हमें निकालना क्या है, डीएनए निकालना है, डीएनए निकालना है। अगर आरएनए निकालना होगा तो बेटा हम आरएनए का इस्तेमाल नहीं करेंगे, डीएनए निकालना होगा तो हम डीएनए का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि हमें डीएनए निकालना है बेटा, आरएनए की हमें जरूरत है नहीं। तो आपने क्या लगा दिया बेटा, आरएनए से लगा दिया, आरएनए से लगा दिया <laughs> आरएनए को डाइजेस्ट करने के लिए, इसको डाइजेस्ट कर देगा ये। अब आखिरी में मान लो आपने इन सब चीजों का इस्तेमाल कर दिया तो बचा क्या, डीएनए। सेल है बेटा, सेल के अंदर डीएनए बच गया है। अब डीएनए को इस सेल से बेटा मान लो ये कोई पर्टिकुलर सेल थी, यहां पे डीएनए बचा, अब इस डीएनए को सेल से निकालना है, बाहर रिमूव करना है। ऐसा समझो जैसे सेल को एक घर की तरह समझ लो ना, आपने क्या किया बेटा, किसी घर को पूरी तरीके से तिकड़म लगा के बर्बाद कर दिया, अब उसको पता नहीं। आप गए उससे दुख बांटने के लिए, आपने कहा कि भैया सब कुछ बर्बाद हो चुका है, अब आपको उससे और कुछ चाहिए तो क्या करोगे, ऑफर करोगे कुछ, है ना, पीने खाने वाला आदमी है, समझ लो सर पीने खाने वाला है, आपने ऑफर किया, क्या ऑफर किया, दारू। कैसा दारू ऑफर करोगे, ठंडी या गर्म? ठंडी वाली, चिल्ड, चिल्ड इथेनॉल का आपको इस्तेमाल करना है। क्या इस्तेमाल करना है, चिल्ड इथेनॉल। तो सेल बेचारी बहुत दुखी थी, आपने डीएनए को बाहर निकालना था, डीएनए ही बचा था। अब डीएनए क्योंकि बिखरा हुआ था, बिखरा हुआ था धागे के फॉर्म में, आप चाहते थे कि इस डीएनए को कंसंट्रेट करके एक जगह पे इकट्ठा किया जाए बेटा, तो आपने डाल दिया चिल्ड इथेनॉल। क्या डाल दिया, चिल्ड इथेनॉल। चिल्ड एथेनॉल डालने पे बेटा क्या होगा, डीएनए कंसंट्रेट हो जाएगा एक जगह पे, और डीएनए जैसे ही कंसंट्रेट हुआ एक जगह पे बेटा, प्रेसिपिटेट कर गया एक जगह पे, उसके बाद में आप बेटा एक टेक्निक है स्पूलिंग, इस स्पूलिंग का सहारा लेके बेटा स्पूलिंग टेक्निक लगा के आप डीएनए को बाहर कर लोगे। ऐसा समझो जैसे, जैसे वो चाउमीन खाते हो, है ना, कांटे वाला चम्मच इस्तेमाल करते हो, ऐसा ही है ना, जैसे समझो सेल है, सेल को चाउमीन समझ लो, उसके अंदर जो सेल, सेल को बेटा है ना एक इंस्ट्रूमेंट मतलब एक, एक कंटेनर जैसा समझ लो, उसके अंदर डीएनए पड़ा हुआ जो कि कंसंट्रेटेड है, अब इसको निकालना है बाहर, लगा लो ऐसे कांटा निकाल के ऐसे लगा के है ना बाहर कर लो। तो आपने क्या क्या किया बेटा, ये सब डालने के बाद में आखिरी में डाला आपने चिल्ड एथेनॉल, डीएनए कंसंट्रेट होकर एक जगह पे इकट्ठा हो गया, उस डीएनए को स्पूलिंग टेक्निक से आपने कर लिया बाहर, समझे, ये कर लिया, डीएनए को बाहर कर लिया है। अब डीएनए को बाहर कर लिया है बेटा तो डीएनए को कट भी करना होगा, कट कर लिया आपने, मान लो सपोज करो कट कर लिया, ठीक है। अब देखो जरा, इसको पहले तो आप नोट डाउन कर ले, फिर आगे की बातें करते हैं आपसे हम, ठीक है। पहले इसको नोट डाउन कर लें पूरा अच्छे से, है ना, बड़ा जरूरी कंटेंट है बेटा ये, है ना। देखो हाँ, अब इसके बाद में आपको करना क्या है बेटा, करना ये है कि ये जो डीएनए है बेटा, डीएनए के टुकड़े करने हैं, कट करना है। तो कट करने के लिए बेटा रिस्ट्रिक्शन एंजाइम लगाओगे, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम लगा दिया आपने, कट कर डाला, जो डीएनए बाहर निकला बेटा, इस डीएनए की कटिंग कर डाली। कटिंग किसके द्वारा होगी बेटा, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम लगा के बेटा आपने डीएनए को कट कर डाला। कट करने के बाद में, कट करने के बाद में बेटा इस डीएनए को लाइगेट भी, जो कटा हुआ डीएनए है बेटा, कटिंग आउट जो डीएनए है बेटा, इसको लाइगेट भी करना होगा। अब क्या करना है बेटा, डीएनए को, डिजायर्ड डीएनए को लाइगेट करना है, है ना, डीएनए लाइगेज एंजाइम की मदद से, डीएनए लाइगेज एंजाइम की मदद से आपको लाइगेट करना है। अच्छा सुनो, अब सपोज करो बेटा जो आपने डीएनए कट किया, जो डिजायर डीएनए आपने कट किया बेटा, है ना, जो डिजायर डीएनए आपने कट किया बेटा, ये बहुत कम है, ये टुकड़ा आपको मिला जो बेटा डिजायर डीएनए वाला, ये काफी कम है। वेक्टर बहुत सारे हैं बेचारे जिनके अंदर आपको ऐड करना है, वेक्टर तो बहुत सारे हैं आपके पास। आप कह रहे हैं हमें मिलना चाहिए, सब कह रहे हैं हमें मिलना चाहिए, हमें मिलना चाहिए, है ना, हमसे जुड़ो, हमसे जुड़ो, हमसे जुड़ो। अब ये बेचारी जो डिजायर डीएनए है, है एक ही, किस किस से जुड़ेगी? सब कह रहे हैं हमें चाहिए, हमें चाहिए, हमें चाहिए, सब एकदम है ना उतावले बैठे हैं, किसी एक से तो जुड़ना होगा, बाकी सब लेकिन नाराज हो जाएंगे अगर कोई किसी एक से जुड़ जाएगी तो, है ना। तो ऐसा है बेटा कि मिलना सबको चाहिए, एक को मिलेगा दूसरा रोने नहीं लग जाएगा। तो करना क्या होगा कि इस डीएनए को एम्पलीफाई करना होगा। एम्पलीफाई करके आप, अच्छा दिक्कत क्या है बेटा, अगर मान लो आपने इतना टेक्निक लगाया, डीएनए का टुकड़ा छोटा सा मिला, एक वेक्टर के अंदर आपने मान लो लाइगेट कर दिया, दो चार के अंदर कर दिया, तो आप क्या बहुत ज्यादा प्रोडक्ट फॉर्म कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। तो इतनी बड़ी टेक्निक लगाने का मतलब ही क्या रहा, पूरा का पूरा प्रोसेस बेकार चला गया ना। तो हमें करना क्या होगा, हमें ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट अगर फॉर्म करना है बेटा, तो ज्यादा से ज्यादा वेक्टर का हम इस्तेमाल कर पाए रिकॉम्बिनेंट डीएनए के फॉर्मेशन में। तो हमारे पास डिजायर्ड डीएनए का नंबर भी तो ज्यादा होना चाहिए। उस नंबर को बढ़ाने के लिए हमें क्या करना होगा बेटा, एम्पलीफाई करना होगा। एम्पलीफिकेशन करने का तरीका क्या होगा बेटा, पीसीआर होगा। क्या होगा, पीसीआर। तो हम जो नेक्स्ट प्रोसेस समझने वाले हैं बेटा, पीसीआर का समझने वाले हैं, ध्यान देना जरा, ध्यान देना जरा।
देखो बबुआ जरा ध्यान से देखो। अब देखो हम क्या करने जा रहे हैं बेटा, पीसीआर टेक्निक लगाने जा रहे हैं। इसका नाम है polymerase chain reaction. Polymerase chain reaction. इसमें हम करते क्या है बेटा, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के अंदर डिजायर्ड डीएनए को हम एम्पलीफाई करते हैं, एम्पलीफाई करते हैं, डिजायर्ड डीएनए को करते हैं एम्पलीफाई। किसकी मदद से करते हैं? पीसीआर की मदद से करते हैं। अब इसके अंदर स्टेप्स क्या-क्या इन्वॉल्व होने वाले हैं पीसीआर को करने के लिए बेटा, हम क्या-क्या करने वाले हैं, सुनो जरा ध्यान से देखो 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 देखो। पीसीआर के अंदर बेटा हमें मेनली तीन प्रोसेस करने हैं, सुनो जरा। सबसे पहले हमें करना होगा डीनेचुरेशन। डीनेचुरेशन, डीनेचुरेशन के अंदर बबुआ करना क्या होगा, डीएनए डबल स्ट्रैंड होता है, बोलो होता है कि नहीं होता है। सपोज करो डीएनए डबल स्ट्रैंड है, ये डबल स्ट्रैंड का डीएनए है, देखो जरा इधर ध्यान से, डीनेचुरेशन हम करने जा रहे हैं, हमने लिया डबल स्ट्रैंड का डीएनए। अब ये जो डबल स्ट्रैंड का डीएनए है बेटा, आपस में एक दूसरे से हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा जुड़ा होता है कि नहीं जुड़ा होता, आप बताओ हमें जरा, है ना। जी ए सी टी ए जी सी टी ऐसे करके कुछ भी लगा डालो, है ना। अब इसका कॉम्प्लीमेंट्री जल्दी से फॉर्म कर लो बेटा। कॉम्प्लीमेंट्री कैसे बनाते हैं, तो ग्वानिन की, ग्वानिन के साथ में जो कॉम्प्लीमेंट्री शो करेगा बेटा उसको क्या बोलते हैं, साइटोसिन। एडेनिन के साथ में थाइमिन, साइटोसिन के साथ में ग्वानिन, थाइमिन के साथ में एडेनिन, एडेनिन के साथ में थाइमिन, ग्वानिन के साथ में साइटोसिन, साइटोसिन के साथ में ग्वानिन एंड थाइमिन के साथ में एडेनिन, ऐसे करते हैं। अच्छा, आपने कर डाला। अब ये जो बेटा डबल स्टैंडर्ड डीएनए है ना, अच्छा इसकी पोलरिटी क्या होगी बेटा, एक दूसरे के अपोजिट स्ट्रैंड होते हैं, five prime to three prime and three prime to five prime, बोलो होता है कि नहीं होता है। अब डीनेचुरेशन करने के लिए बेटा हमें इसको टेम्परेचर देना होगा, हीट करना होगा इन दोनों स्ट्रैंड को। ये दोनों स्ट्रैंड आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा जुड़े रहेंगे ही नहीं, बोलो, ग्वानिन साइटोसिन है ना, एडेनिन थाइमिन के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, है ना, <coughs> एडेनिन थाइमिन और ग्वानिन साइटोसिन के बीच में होती है। अच्छा देखो, अगर आपको करना है डीनेचुरेशन तो आपको बेटा टेम्परेचर बड़ा हाई रखना होगा, लगभग 90 डिग्री सेल्सियस के आसपास का टेम्परेचर होता है डीनेचुरेशन करने के लिए, समझे कि नहीं समझे बच्चों। देखो अब अगर इतना हाई टेम्परेचर पे डीएनए को बेटा गर्म करोगे तो टूटेगा जरूर, स्ट्रैंड इसके अलग होंगे। स्ट्रैंड अगर अलग हो रहा है बेटा तो इस स्ट्रैंड को हम अलग क्यों कर रहे थे, इसलिए कर रहे थे कि हम यहाँ पे दोनों स्ट्रैंड को अलग-अलग करके बेटा इसका कॉम्प्लीमेंट्री फॉर्म कर सकें। मतलब एक डीएनए से हमें क्या बनाना है, दो डीएनए, दो से बनाना है चार, चार से बनाना है आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, ऐसे बनाना है हमें। तो सुनो, डेनेचुरेशन के बाद में हमें करना होगा एनीलिंग।
एनीलिंग। एनीलिंग के दौरान करते हैं क्या बेटा, सबसे पहले तो ये जो 90 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर हमें रखना था बेटा, रखा था, इस टेम्परेचर को थोड़ा कम करते हैं हम। और कितना करते हैं, लगभग 54 डिग्री सेल्सियस के आसपास करते हैं, 54 डिग्री सेल्सियस के आसपास करते हैं, मतलब हम कूलिंग कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू डीनेचुरेशन। वैसे तो बेटा ये टेम्परेचर भी काफी ज्यादा है, हम कूलिंग का नाम नहीं दे सकते, लेकिन क्योंकि हमने डीनेचुरेशन के अंदर इतना हाई टेम्परेचर ले रखा है कि इसके कंपैरिजन में हम एनीलिंग को कह रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं एनीलिंग के अंदर थोड़ा कूल डाउन कर रहे हैं। कूल डाउन करने के दौरान हमने किया क्या, ये जो दोनों स्ट्रैंड हमने डीनेचुरेशन के दौरान अलग-अलग किए थे, बोलो किए थे कि नहीं किए थे? <coughs> जी ए सी टी ए जी सी टी, ये हमने अलग-अलग किए थे। देखो देखो, <clears throat> ग्वानिन की जगह पे साइटोसिन, एडेनिन की जगह पे थाइमिन, साइटोसिन की जगह पे ग्वानिन है ना, <clears throat> थाइमिन की जगह पे एडेनिन, एडेनिन की जगह पे थाइमिन, ग्वानिन की जगह पे साइटोसिन, साइटोसिन की जगह पे ग्वानिन एंड थाइमिन की जगह पे एडेनिन। अच्छा, अब देखो जरा ध्यान से बबुआ, देखो जरा ध्यान से, इसमें आपको लगाना है प्राइमर। क्या लगाना है बेटा? प्राइमर। प्राइमर लगाना है, यहां पे भी लगा दो, यहां पे भी लगा दो। अब प्राइमर जो बेटा लिया जाता है, पहली बात तो प्राइमर है क्या, तो सुनो जरा, प्राइमर के अंदर बेटा हम ऑलिगोन्यूक्लियोटाइड्स है ना, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स या आपकी एनसीईआरटी में बेटा ऑलिगोन्यूक्लियोटाइड्स ले रखा है, ऑलिगोन्यूक्लियोटाइड्स, ऑलिगोन्यूक्लियोटाइड्स है ना। प्राइमर में हम बेटा ऑलिगोन्यूक्लियोटाइड्स का इस्तेमाल करने वाले हैं, ये आपने ले लिया। इसके साथ में बेटा, इस प्राइमर के साथ में, और जो प्राइमर लिया जाएगा बेटा इसका कॉम्प्लीमेंट्री लिया जाएगा, है ना। जैसे साइटोसिन यहाँ पे है तो यहाँ पे हम क्या लेने वाले हैं, ग्वानिन लेने वाले। बेटा क्या लेने वाले हैं, इसकी जगह पे हमें लेना है ग्वानिन। थाइमीन वाला है तो थाइमीन वाले की जगह पे हमें लेना है एडेनिन, एडेनिन की जगह पे हमें लेना है थाइमीन। अच्छा, इसका, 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 इसका यहाँ पे भी है ना, वैसे ही वाला होगा। अगर ये ग्वानिन है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, है ना, साइटोसिन हो जाएगा, बोलो साइटोसिन हो जाएगा इसकी जगह पे। अगर यहाँ पे एडेनिन है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थाइमीन हो जाएगा, <laughs> और ये थाइमीन है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, एडेनिन हो जाएगा। इसका कॉम्प्लीमेंट्री आपको लेना है। प्राइमर के साथ में आपको दूसरा क्या लेना होगा बेटा, डीएनए पॉलीमरेज लेना होगा। कौन सा polymerase, DNA polymerase, DNA polymerase. अब प्राइमर प्लस डीएनए पॉलीमरेज, ये दोनों हम लगाने वाले हैं एनीलिंग वाले प्रोसेस में। अच्छा सुनो, ये जो डीएनए पॉलीमरेज बेटा हम ले रहे हैं ना, ये कोई ऐरा गैरा डीएनए पॉलीमरेज नहीं है। ये जो डीएनए पॉलीमरेज है बचुआ, ये ऐसा पॉलीमरेज है ना, ऐसा डीएनए पॉलीमरेज है जो हाई टेम्परेचर के ऊपर एग्जिस्ट कर सके।
हाई टेम्परेचर के ऊपर ये एंजाइम काम कर सके, ऐसा वाला डीएनए पॉलीमरेज लेना है। ऐसा वाला कहां पे मिलेगा? उस ऑर्गेनिज्म के अंदर मिलेगा बेटा जो हाई टेम्परेचर पे सर्वाइव कर रहा हो। अब इसको बताने के लिए हम याद करवाना चाहते हैं बेटा आपको कौन सा चैप्टर, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन आपने पढ़ा, वहां पे आर्की बैक्टीरिया के बारे में पढ़ा होगा। आर्की बैक्टीरिया के बारे में बेटा ये कहा गया था कि ये हार्श से हार्श हैबिटेट के अंदर पाया जाता है। बोलो कहा गया था कि नहीं कहा गया था? कहा गया था। वहां पे एक बेटा हमने कैटेगरी बताई थी आर्की बैक्टीरिया की, जो थर्मोएसिडोफिल्स थे, ऐसी एनवायरमेंट पाए जा रहे थे बेटा कि जहां पे हाई टेम्परेचर लो पीएच था, एसिडिक एनवायरमेंट था हाईली और टेम्परेचर कैसा था, बहुत ज्यादा था। तो बेटा थर्मोएसिडोफिल से है ना, थर्मस एक्वेटिकस एक हम वहां पे बेटा एग्जांपल बताते हैं ना, थर्मोएसिडोफिल्स के एग्जांपल में हम थर्मस एक्वेटिकस एक एग्जांपल बताते हैं। तो एक बेटा स्पेशल बैक्टीरिया जिसका नाम है थर्मस एक्वेटिकस, है ना, यहाँ पे नाम लिख देते हैं प्यारा सा, देखो जरा, थर्मस एक्वेटिकस। ये थर्मस एक्वेटिकस जो है बेटा, इससे हम निकालते हैं Taq polymerase. Taq polymerase Thermus aquaticus से निकालते हैं बेटा, और इस टैक पॉलीमरेज का इस्तेमाल करके हम बेटा डीएनए को एम्पलीफाई करते हैं। किसको एम्पलीफाई करते हैं? डीएनए को, ठीक है, डीएनए को एम्पलीफाई करते हैं। अब <clears throat> एनीलिंग प्रोसेस के अंदर बेटा आपने प्राइमर ऐड कर दिया, डीएनए पॉलीमरेज लगा दिया। अब जो एकदम आखिरी स्टेप है बेटा, जिसको बोलते हैं एक्सटेंशन, है ना, एक्सटेंशन बोलते हैं। मुझे लगता है बेटा नीचे दिखेगा नहीं, इसलिए हम थर्ड प्रोसेस एक्सटेंशन वाला हम इसको मिटा के दिखे। अच्छा चलो एक्सटेंशन बेटा ये बता देते हैं, दिख जाएगा शायद आपको। Extension, T E N T I O N, extension. Extension process के अंदर हम करते क्या है बचुआ, ये जो प्राइमर आपने लगाया है ना, इस प्राइमर को हम और बड़ा करेंगे। ये देखो और ये देखो, हम थोड़ा सा बेटा ऐसा कुछ बना रहे हैं, जी ए सी टी ए जी सी टी, अच्छा ऐसा, हाँ ऐसा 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 ऐसा। अब सुनो, इसका complementary C T G A T C G A, okay. अब सुनो, प्राइमर हमने बेटा कौन सा लगाया है? प्राइमर देखो यहां पे हमने लगाया था, इसका कॉम्प्लीमेंट्री, इसका कॉम्प्लीमेंट्री बेटा सी का क्या होगा? जी होगा, बोलो ग्वानिन होगा। टी का क्या होगा? एडेनिन होगा, और ए का क्या होगा? थाइमिन होगा। अगर यहाँ पे हम कॉम्प्लीमेंट्री देखने की कोशिश करें बेटा, कॉम्प्लीमेंट्री यहाँ पे कौन सा होगा जरा बताओ हमें, है ना, यहाँ पे कौन सा कॉम्प्लीमेंट्री होगा बेटा? जी है तो इसकी जगह पे साइटोसिन, एडेनिन की जगह पे थाइमिन और थाइमिन की जगह पे एडेनिन, ऐसे ही कुछ आएगा। अब इसको हम एक्सटेंड कर डालें, इसको एक्सटेंड कर डालो, इस, इसको एक्सटेंड कर डालो। अगर एक्सटेंड करेंगे बेटा तो ग्वानिन की जगह पे क्या आएगा, साइटोसिन आएगा, एडेनिन की जगह पे क्या आएगा, थाइमिन आएगा। इधर ग्वानिन की जगह पे क्या आएगा, साइटोसिन आ जाएगा, इधर क्या आ जाएगा बेटा, ग्वानिन आ जाएगा, इधर क्या आ जाएगा, एडेनिन आ जाएगा। इधर ऐड कर डालो पूरा, देखो इधर ऐड कर डालो, इधर ग्वान साइटोसिन की जगह <coughs> जगह पे क्या आ जाएगा बेटा, ग्वानिन आ जाएगा, थाइमिन की जगह पे एडेनिन आ जाएगा, और ये तो आप जान ही रहे हो बेटा, ये इधर साइटोसिन की जगह पे ग्वानिन आ जाएगा, ग्वानिन की जगह पे साइटोसिन आ जाएगा, एडेनिन की जगह पे थाइमिन आ जाएगा। ठीक है, ओके, ये बात है पूरी, समझ रहे हो, ये पूरी बात है। तो ऐसा करते बेटा कि ये जो साइकिल चल रही है ना, जिसको पीसीआर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन बोलते हैं, इसके अंदर हमने ये कहा बेटा, ये कहा हमने कि ये जो प्रोसेस चल रहा है बेटा डीनेचुरेशन, एनीलिंग और एक्सटिंक्शन का, इसके अंदर हमने ये कहा कि जब हम 30 साइकिल चलाते हैं, कितनी साइकिल, एक चलाई, दो चलाई, तीन चलाई, 30 बार साइकिल आपने चलाई, 30 टाइम्स बेटा आपने जब साइकिल को चलाया, 30 टाइम्स इस साइकिल को चलाया बेटा, 1 बिलियन कॉपीज फॉर्म होती है। 1 बिलियन कॉपी, एज्यूम कर पा रहे हो कितना हाई नंबर है ये। अगर कोई पूछे सब 20 बार चलाएँ तो मान लो 20 टाइम्स हमने चलाया, फिर 1 मिलियन कॉपीज, हाँ 1 मिलियन कॉपी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है बेटा। तो इस तरीके से बेटा आज हमने आपको ये बताया स्पूलिंग टेक्निक कैसे हम डीएनए को सेल से बाहर करते हैं। दूसरी चीज हमने एक्सटेंशन प्रोसेस बताया कि कैसे हम पीसीआर का इस्तेमाल करके बेटा डीएनए को एम्पलीफाई करते हैं। उम्मीद करते हैं लेक्चर आपको बहुत ज्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो फैला दो, एकदम से फैला दो, एकदम है ना, वायरल करवा दो यार ये सब, है ना, जिससे हमें और ज्यादा मोटिवेशन मिले, बढ़िया बढ़िया वीडियो तुम्हारे लिए लाते रहें। तो इसी टोन के साथ हम खत्म करते हैं बेटा आज के लेक्चर को अपने, और तुम लोगों से बेटा उम्मीद है कि पूरी पूरी सीरीज आप फॉलो करोगे, समझे। थोड़ा बहुत ऐसे अगर मजे लेने के लिए आ रहे हो ना, फिर फायदा वायदा नहीं करेगा, नुकसान कर जाएगी दवाई से, रेंडम कुछ भी खा लोगे तो, समझे। रेंडम नहीं खाना है आपको, पूरी प्लेलिस्ट फॉलो करनी है अगर करनी है तो, ठीक है। अच्छा तो बेटा हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे, ठंडी के मौसम है थोड़ा, है ना, तो रजाई वजाई का इस्तेमाल थोड़ा कम करें, सोते टाइम के रजाई का इस्तेमाल करें, बाकी टाइम आप कपड़े उपड़े बढ़िया से पहन के कुर्सी मेज के ऊपर बैठे, समझे। हाँ, कुर्सी बढ़िया लगा के मेज के ऊपर पढ़ाई करें, ऐसे एकदम टुचुक टुचुक एकदम बढ़िया बढ़िया से लिखें और एनसीईआरटी पढ़ते रहें, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, जो ना समझ में हमसे पूछें, है ना, समझे। क्वेरी वेरी कोई हो तो भैया बता देना, है ना, बाकी कोई दिक्कत हो वो भी बता देना, और ज्यादा हम बढ़िया पढ़ा रहे हैं तो उसको तो जरूरी बताना है, समझे। हाँ तो बेटा इसी के साथ हम इस लेक्चर को खत्म करते हैं। Thank you very much.